कोई तीन चार जगह से पोस्ट डाली गई थी, तो क्या मामला था वो थोड़ा बताएंगे?
जी। देखिए, कई बार यहाँ से निकलना होता है और उसके बाद में गांव मेघनवास से नवनियुक्त पार्षद प्रतिनिधि भाई जीवन राम जी ने वो यहाँ से निकल रहे थे। इत्तेफाक से उन्होंने पूछा कि भाई ये काम कौन करा रहा है? उन्होंने कहा कि विभाग की तरफ से करा रहे हैं कि बड़ी जो अपनी नहर है झगड़ोली के पास, वहाँ चार नौजवानों की मौत हो गई थी, बड़ा दुखद घटना थी।
जी जी जी
तो मैं नहीं चाहता था वहाँ अगर आप ब्रेक भी लगाओगे ना, हल्का सा भी रुक गए तो आप इनबैलेंस हो जाओगे और सीधा नहर में गिर जाओगे, इसलिए काम जल्दी कराना बड़ा महत्वपूर्ण था। उसके धन्यवाद करने के बाद में एक भाई ने उसी का स्क्रीनशॉट उठा करके ये कहा कि ये काम मैंने करा दिया है, मैंने पंचकूला बात की थी अधिकारियों से, मैंने फलाने से बात की थी। अरे भाई, तो आप कौन ऑथराइज पर्सन होते हो? जब यहाँ ज़िले में काबिल लोग बैठे हैं, एक्शन साहब काबिल हैं, किसी काम के लिए कोई कह दे, मैं कहता हूँ पानी से संबंधित बात, आज इलाके के अंदर आज हर एक गांव में लगा लो, चाहिए हमारी डरोली नहर जो कच्ची नहर है लास्ट बसई तक जा रही है, इसमें लगा लो, जो अधिकारी यहाँ रहा उसने इस इलाके की सेवा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी।
जी।
जब आपके पास इतने काबिल अफसर हैं, क्यों बार बार आप चंडीगढ़ जाते हो? और क्या आपके पास ऑथराइज, आप कोई विधायक हैं कि एमपी हैं जो जाकर के वहाँ करते हैं और वो तुरंत टेलीफोन उठा करके फल, फल, फलाने का फ़ोन आता है, इस काम को कर दीजिए। तो मैं कहता हूँ जनता को गुमराह मत कीजिए, काम कीजिए, अच्छी बात है। आपने बहुत सारे, उन लोगों ने बहुत सारे काम करवाए हैं, उसमें हमारा सहयोग रहा है, उनके गांव के भी काम है, उनके व्यक्तिगत भी काम है, लेकिन जनता समझदार है, फेसबुक के नेता नहीं बनिए। आज मैं आपके सामने खड़ा हूँ, आपके इस ज़मीन हकीकत पे खड़ा हूँ, अगला आप पॉइंट दे सकते हैं, कोई भी पॉइंट दे सकते हैं। जो काम करेंगे उसका श्रेय जनता का है, कंप्लेंट जनता करती है, जनता को ही श्रेय है। लेकिन एक माध्यम होता है कि आपकी बात उचित प्लेटफॉर्म पे कौन रखता है।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रदीप कौशिक और आप देख रहे हैं India News 16। अभी ये महेंद्रगढ़ ज़िले के मेघनवास गांव नज़दीक लगता है, वहां पे खड़े हैं और ये नहर है मेरे पीछे आप देखेंगे, और बोर्ड तो काफ़ी पुराना हो गया इसलिए इसके जो शब्द हैं वो अब जा चुके हैं, अभी नहीं रहे शब्द। और यहाँ पे देखेंगे ये नया बनाया गया है, इसके पास में जो आप ये देख रहे हैं बिल्कुल नई बनाई गई है ताकि कोई इसमें गिर ना सके। पहले इसके ऊपर कुछ भी ना के बराबर था, कोई भी गिर सकता था। और अभी बताया जा रहा है कि नई बनाई गई है। और मैं काफ़ी समय से देख भी रहा था भाई, फेसबुक के कई साथियों ने पोस्ट डाल रखी थी, भाई मैंने करवा दिया, मैंने उनसे कह के करवा दिया, और काफ़ी लोगों के पोस्ट ऐसे थे, कोई कहता है भाई मैं करवा के आया हूँ। तो यहाँ काफ़ी लोग खड़े हैं, इनसे बातचीत करेंगे कि भाई किस प्रकार से ये जो बनाए गए हैं, क्या प्रोसेस है, किसके थ्रू सरकार ये बना रही है, क्या इनका जो टेंडर वेंडर है किस प्रकार से हुए हैं, जो खर्चा है वो कहाँ से आएगा। तो आप मेरे साथ देखेंगे यहाँ पे काफ़ी युवा साथी और बुजुर्ग भी खड़े हैं, बाबा बैठे हैं, सर्दी का माहौल है और पानी दिखाएं आप एक बार, पानी चल रहा है, गांव के अंदर पानी आ रहा है लगातार। तो ये सारी बातचीत करते हैं। सबसे पहले बाबा से बात करते हैं। बाबा राम राम।
राम राम।
नाम क्या है बाबा आपका?
रमेश कुमार मेघनवास।
गांव मेघनवास से ही हैं।
हाँ।
तो बाबा ये कब सफाई कब हुई है इसकी?
सफाई हुई है दो तीन दिन हो गए।
दो तीन दिन पहले।
हम्म।
नाम क्या है इसका? कौन सी नहर बोलते हैं, खाड़िया है, क्या है?
ये कपूरी है ना, कपूरी डिस्ट्रीब्यूटरी।
अच्छा, तो अभी ये जो बनाया गया है, नया बनाए गए हैं यहाँ पे जिस पे आप बैठे हैं, ये कितने दिन पहले बनाया गया?
हाँ। ये करीब होगा दस बारह दिन पहले।
दस बारह दिन पहले।
हाँ।
इससे पहले कितने दिन पहले से नहीं बनाया गया था? क्या हाल था इसका?
ये काफ़ी दिन हो गया,
लगभग दिन बात करें, महीने, साल,
साल सालों में
एक साल, दो साल, पाँच साल, दो तीन साल से।
दो दो तीन साल हो गए। हम्म।
तो यहाँ कितना लेवल था, कितने ऊपर तक बनाया हुआ था जो पहले कोई भी गिर सकता था?
ये ये तो रोड के लेवल था, कोई भी गिर सकता है।
तो ये तो फिर अच्छा काम कर दिया।
अच्छा काम किया।
कोई खबर है भाई किसके द्वारा ये किया गया है?
ये पता नहीं जी, ठेकेदार तो यहीं का बताया, मेघनवास का ही।
ठेकेदार, मतलब सरकार के थ्रू हुआ है तभी ठेकेदार के पास बात पहुंची होगी, किसी अपने गांव के थ्रू तो नहीं हुआ ना?
हाँ। हाँ हाँ। नहीं नहीं, गांव के थ्रू नहीं हुआ।
तो भाई सरकार के द्वारा हुआ है, इसका मतलब ये है भाई कोई ठेकेदार है उसने ये बनाया है। और यहाँ पे भाई साहब हैं पवन जी, ये काफ़ी नॉलेज रखते हैं और जो काफ़ी चीज़ें हैं उनमें एक्टिव रहते हैं, राजनीति में भी एक्टिव हैं। और ये जो छोटे मोटे काम होते हैं आसपास के लोग बताते हैं कि भाई पवन भाई साहब से कहते हैं तो वो करवा देते हैं। तो बातचीत कर लेते हैं कि क्या कुछ मामला यहाँ का रहा है। भाई साहब यहाँ आ जाओ, थोड़ा पानी भी दिखता रहेगा। कैसे हैं?
मैं ठीक हूँ। आपके सभी दर्शकों को मेरी तरफ से नमस्कार और हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ कि आप लगातार समाज हित में जो भी समस्याएं हैं आमजन की वो दिखाते हैं और उसका निवारण कराने का प्रयास ही सरकार के मेंबर्स हैं, मंत्री हैं, विधायकगण हैं, उनके माध्यम से आप करवाते हैं।
धन्यवाद।
मैं आपका धन्यवाद करता हूं।
अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका धन्यवाद करने के लिए। अच्छा, कुछ दिन पहले ये तब नहीं बने थे या बनना स्टार्ट हुए थे, तब एक पोस्ट देखी थी, कोई तीन चार जगह से पोस्ट डाली गई थी, तो क्या मामला था वो थोड़ा बताएंगे?
जी देखिए, कई बार यहाँ से निकलना होता है और खेड़ा, सुरजनवास, मेघनवास ये एक ब्लॉक समिति के नाते तीनों गांव आते हैं और वैसे भी इलाके में इन गांवों का अपना एक महत्व है। कई बार यहाँ से निकलना होता है तो कई साथियों ने बताया पुल टूटा हुआ है, हमने इसको भी देखा। आगे जो बड़ी नहर है जो jawahar lal canal बोलते हैं उस पर भी पुल टूटा हुआ था।
जी
तो हमने इसके एक एप्लीकेशन अपने एक्शन विभाग, एक्शन डिपार्ट एक्शन साहब के पास जो अपना इरिगेशन डिपार्टमेंट है उसके अंदर हम देख करके आए थे। मेरे साथ राजेंद्र जी अमूमन साथ रहते हैं मेघनवास गांव से। तो हमने वो एप्लीकेशन लगाई थी, वेट किया और कृष्ण जी ने कहा कि इसको मैं जल्दी करवाऊँ, क्योंकि प्रक्रिया होती है कोई भी काम उसका एस्टीमेट बनता है और फिर उसका टेंडरिंग होती है, या छोटा काम होता है तो डायरेक्टली किसी पार्टी को जो विभाग से अटैचमेंट होती है जिसके पास ऑथराइज पर्सन होता है उसको दे दिया जाता है।
जी
उसका वेट किया, सात आठ दिन हमने वेट किया, नहीं हो पाया। फिर मैंने आशुतोष जी एक्शन है उनको कहा, उन्होंने कहा कि हम करवाएंगे। फिर उसमें भी थोड़ा सा वेट चला क्योंकि बड़ा ये संगीन मामला था। यहाँ वो कहते हैं ना, नज़र हटी दुर्घटना घटी।
बिल्कुल।
उसके बाद में हमने एक दिन कार्यक्रम चौधरी धर्मवीर जी हमारे सांसद जी हैं, वो सुंदरे गांव में हमारे एक फौजी भाई शहीद हो गया था, उनके वहाँ बैठने के नाते जा रहे थे, तो उनको भी हमने दिखाया। तो ऐसे कर कर ये प्रक्रिया काफ़ी लगभग एक महीना चली और उसके बाद में लास्ट में जा कर के प्रशासनिक रूप से हमने एक्शन के माध्यम से इसको कहा और उसका मेघनवास गांव की एक पार्टी है जो उसमें ऑथराइज पार्टी बोलते हैं, मतलब कहने का ठेकेदार होता है जो इसके अटैचमेंट होता है डिपार्टमेंट से, उनके माध्यम से वो काम यहाँ शुरू करवा दिया।
जी।
शुरू करवाने के बाद में जब हम यहाँ से निकले तो मेरे पास सुबह एक्शन साहब का फ़ोन आया कि पवन जी वो आपकी एक कंप्लेंट थी और वो हमने उसका सोल्यूशन करा दिया। उसके बीच में मैंने सीएम साहब को भी ट्वीट किया, जो ट्विटर आजकल एक छोटा अच्छा प्रक्रिया है, छोटी प्रक्रिया, कम शब्दों में अच्छी बात पहुंचा सकते हैं।
जी।
मेरे पास पंचकुला से फ़ोन आया कि आपका वो काम हो गया। मैंने कहा जी आज मैं एक्शन साहब ने मेरे को बुलाया और हो सकता है कल एक दो दिन में काम शुरू हो जाएगा, मैं आपको अपडेट करा दूंगा। उसके बाद में गाँव मेघनवास से नवनियुक्त पार्षद प्रतिनिधि भाई जीवन राम जी ने, वो यहाँ से निकल रहे थे, इत्तेफाक से उन्होंने पूछा कि भाई ये काम कौन करा रहा है, उन्होंने कहा कि विभाग की तरफ से करा रहे हैं। उन्होंने कहीं विभाग में फ़ोन किया भाई, उन्होंने भी उनको ये कहा भाई वो पवन जी की कंप्लेंट है ऑथराइज हम, क्योंकि हमने लिखित में भी दी थी, ट्विटर भी था हमारा।
जी।
उन्होंने वो पोस्ट डाल दी कि मैंने आज जीतने के बाद पहला कार्यक्रम, पहला काम हमने शुरुआत करा दी। मैंने डाली तो उनका जो अपोजिशन में चुनाव लड़े थे भाई रविंद्र जी गागड़वास से आते, उन्होंने उसका मेरे वाले का स्क्रीनशॉट लेकर के नीचे ही डाल दिया कि भाई ऑथराइज आदमी कौन है, किसने काम कराया, आप कहते हो कि मैंने कराया, लेकिन काम की प्रक्रिया पहले से चालू थी। उन्होंने कहा कि मैंने निजी कोष से करवाया है।
अच्छा, अच्छा।
वो शायद आपके जीवन जी आपके चैनल के ऊपर उन्होंने ये कहा कि मैं खुद ट्रैक्टर चला करके ले गया, मैं खुद ईंटें डाल के आया, रूड़ी डाल के आया, और एक थोड़ा सा विवाद हो गया उसमें, फिर बहुत सारे लोग और भी बीच में आ गए भाई।
जीवन जीने का।
तो मैंने कहा इनके विवादों को ख़त्म करो और ठीक है आप उसका, क्योंकि आपका चैनल बड़ी सच्चाई दिखाता है। फिर यहाँ तक तो ठीक था, लेकिन पोस्ट के साथ साथ आपके चैनल पे जो शब्द बोले गए, इन लोगों को शर्म आनी चाहिए। अरे भैया हम तो सहयोग के लिए तैयार हैं, सरकार के हिस्सा हैं, ग्रीवेंस कमेटी का मैं मेंबर हूँ, अधिकारी थोड़ी बहुत मेरी मान लेते हैं, इतना बड़ा तो मैं नहीं हूँ, लेकिन इतना है, एक उम्मीद करके हम किसी अधिकारी के पास जाते हैं। और इसमें इलाके के अंदर जब भी हमारे माननीय पूर्व में विधायक रहे हैं, पूर्व में मंत्री रहे हैं, उनका भी एक अपना वर्चस्व है। और इस सांसद साहब हमारे इस कार्यक्रम में लगभग उस दिन मैं बता रहा मेरे साथ थे। इस काम के बाद में उन्होंने जो बड़ी नहर है उसका मैंने पहले रखा हुआ था, दोनों काम आगे पीछे चल रहे थे। उन्होंने एक फ़ोटो कैप्चर करके और फिर डाला कि भाई पंद्रह बारह तक इस काम को कोई करवाता है, कोई समाज सेवी तो करवा दीजिए, नहीं तो इसको पंद्रह बारह से बाद हम शुरू कर देंगे।
मैंने वो सीएम ट्विटर भी था, मैंने अधिकारियों से बात की भाई उसका, उन्होंने कहा कि हम तो एक दो दिन में प्रक्रिया जो टेंडरिंग सॉरी ये जो एस्टिमेट की है वो कंप्लीट करके और हम उसको सिरे चढ़ा देंगे। मालिक की कृपा है, भोले की कृपा है, और वो तेरह तारीख को लगभग वो काम कंप्लीट हो गया, तेरह बारह को।
तेरह बारह।
उसके बाद में भाई जीवन जी ने उसको पोस्ट किया कि भाई मैं सबका धन्यवाद करता हूँ जिन्होंने, और मैंने उसके अंदर उन्होंने चैलेंज किया था, मैंने उसको एक्सेप्ट किया बाकायदा रिटर्न में। मैंने कहा पंद्रह बारह से पहले मैं करवाऊंगा इस काम को। ये कोई नाक का सवाल नहीं था, सिर्फ ये था कि कम समय में कम समय में अधिक काम किया जाए, क्योंकि वो पीछे देखा होगा आपने कि बड़ी जो अपनी नहर है झगड़ोली के पास, वहाँ चार नौजवानों की मौत हो गई थी, बड़ा दुखद घटना थी।
जी जी जी।
तो मैं नहीं चाहता था वहाँ अगर आप ब्रेक भी लगाओगे ना, हल्का सा भी रुक गए तो आप इनबैलेंस हो जाओगे, सीधा नहर में गिर जाओगे। इसलिए काम जल्दी कराना बड़ा महत्वपूर्ण था। उसके धन्यवाद करने के बाद में एक भाई ने उसी का स्क्रीनशॉट उठा करके ये कहा कि ये काम मैंने करा दिया है, मैंने पंचकूला बात की थी अधिकारियों से, मैंने फलाने से बात की थी। अरे भाई तो आप कौन ऑथराइज पर्सन होते हो जब यहाँ ज़िले में काबिल लोग बैठे हैं, एक्शन साहब काबिल हैं किसी काम के लिए कोई कह दे, मैं कहता हूँ पानी से संबंधित बात आज इलाके के अंदर आज हर एक गांव में लगा लो, चाहिए हमारी डरोली नहर जो कच्ची नहर है लास्ट बसई तक जा रही है, इसमें लगा लो, जो अधिकारी यहाँ रहा उसने इस इलाके की सेवा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी।
जी।
जब आपके पास इतने काबिल अफसर हैं, क्यों बार बार आप चंडीगढ़ जाते हो? और क्या आपके पास ऑथराइज, आप कोई विधायक हैं कि एमपी हैं जो जाकर के वहाँ करते हो और वो तुरंत टेलीफोन उठा करके फल फल फलाने का फ़ोन आता है, इस काम को कर दीजिए। तो मैं कहता हूँ जनता को गुमराह मत कीजिए, काम कीजिए, अच्छी बात है। आपने बहुत सारे उन लोगों ने बहुत सारे काम करवाए हैं, उसमें हमारा सहयोग रहा है, उनके गांव के भी काम है, उनके व्यक्तिगत भी काम है, लेकिन जनता समझदार है, फेसबुक के नेता नहीं बनिए। आज मैं आपके सामने खड़ा हूँ, आपके इस ज़मीन हकीकत पे खड़ा हूँ, अगला आप पॉइंट दे सकते हैं, कोई भी पॉइंट दे सकते हैं। जो काम करेंगे उसका श्रेय जनता का है, कंप्लेंट जनता करती है, जनता को ही श्रेय है। लेकिन एक माध्यम होता है कि आपकी बात उचित प्लेटफॉर्म पे कौन रखता है। तो आपका चैनल के माध्यम से मैं तो ये कहूँगा कि सच दिखाएं, और जो मेरे साथी हैं, हो सकता है मुझसे व्यक्तिगत कोई बात हो तो मुझे सामने रखें, मेरे पास आएँ या मैं मुझे बुला लें, चाय पे चर्चा हो जाएगी, बातचीत क्लियर हो जाएगी। लेकिन सोशल मीडिया के माध्यम से अनाप शनाप बातें करना, आपके चैनल पे शब्दों का ठीक तरीके से इस्तेमाल ना करना, तो ऐसा शब्द बोलूँगा मैं उन शब्दों को, इस तरह से बोलना मैं मानता हूँ गलत है।
अच्छा, अभी आपने जो एक कंप्लेंट की थी वो सिर्फ इसी के बारे में है या इसी तरह काफ़ी जो हैं पुल बनाए गए हैं, हाँ, गांव-गांव जाते हैं, उन सबको भी बनाया जाएगा?
देखिए, जब से हरियाणा सरकार का गठन हुआ 2014 में, पानी के मामले में और मैं कहता हूँ दक्षिण हरियाणा में नौकरी के मामले में, इस सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है।
सबसे पहले जब ये नहर बनी थी, ऐसा बड़े बुजुर्ग बताते हैं, माननीय बंसीलाल चौधरी जी जो हमारे हरियाणा के मुख्यमंत्री, उस समय ये नहरों का जाल बिछा था और उस समय से लेकर आज तक जो 2014-15 के आसपास तक जो पानी की लिफ्टिंग होती थी, न तो इनकी सफाई हो पाई थी कभी, न पानी का लिफ्टिंग ठीक तरीके से हो पाती थी। जो मशीनें थी वो बड़ी जर्जर हो चुकी थी। पहली दफ़ा मनोहर लाल जी की कलम से इन नहरों की छटाई हुई। यहाँ पानी लिफ्टिंग के लिए जो मशीनें थी, जो हमारा पंप हाउस बोलते हैं, उन पे जितनी मशीनें थी वो लगभग एक सौ बावन करोड़ रुपए का, ऐसा मेरा राउंड फिगर में बता रहा हूँ, एक सौ बावन करोड़ के आसपास पैसा था जो सैंक्शन हुआ और ये सारा लिफ्टिंग का काम उसी समय शुरुआत हुई। अब लक्ष्य ये रखा है कि सरकार ने अंतिम टेल तक पानी कैसे पहुंचे। अंतिम टेल तक पानी तभी पहुंच पाएगा जब उसकी ठीक तरीके से प्रॉपर सफाई होगी, उसकी रिपेयरिंग होगी। आज देखो आप पानी ऐसे फास्ट तरीके से चल रहा है, मैं मानता हूँ अगर महसूस कर सकते हैं तो जैसे एक सौ बावन के सामने जो रोड है, एक सौ बावन की गाड़ियाँ और ये पानी उसी स्पीड से चल रहा है।
बिल्कुल चल रहा है, बिल्कुल बिल्कुल
ये रोड का बड़ा आपके सामने बड़ा प्रोजेक्ट है, इस पर बाद में चर्चा करेंगे। इसी तरह से अब लक्ष्य ये है कि अब मानो कि जो छोटी नहर, मैंने एक कच्ची नहर जो बताई डेरोली माइनर, उसके अंदर कच्ची नहर से आप चामधेड़ा चले जाइए, आप बेरी चले जाइए, आप डुलाना के आसपास चले जाइए, आगे से निकल के आप माजरा के आसपास चले जाइए, पीछे जितने जितने अपना कोथड़ गांव है, कला है, खुर्द है, ऐसे अनेक गांव हैं जिनके अंदर पानी का स्तर मैं मानता हूं कि हज़ार फुट आठ सौ फुट से नीचे जा चुका था। आज उन गांवों के अंदर आप जाके देखोगे, हकीकत आपका चैनल दिखाता है, दस दस बारह बारह नोजलें चल रही सिर्फ और सिर्फ इस कच्ची नहर की वजह से, ये पानी की वजह से।
बिल्कुल चल रही है। जो बंद कुएं थे वो चल गए
ये जो सपने में सोचते हैं कि नीला पानी भाखड़ा का पानी आएगा, मैं कहता हूँ नीला ज़्यादा नहीं है, लेकिन नीले से भी ये कम नहीं। और निश्चित रूप से जिस तरह से अब एक बड़ा सिस्टम और तैयार किया जा रहा है, ये सामने आप देख रहे होंगे मशीनें लगी हुई है।
जी,
जल्द ही ये मशीनें इसलिए लगाई गई है क्योंकि झगड़ोली से लेकर के और लास्ट नांगल चौधरी तक, वहाँ तक इनको थोड़ा सा मैं मानता हूँ हल्का फुल्का हमें नुकसान भी होगा, इस बात को भी मैं एक्सेप्ट करता हूँ, क्योंकि कच्ची थी, ईंटें थी, पानी रिस करके जाता था और प्रॉपर रूप से नीचे जाता था तो पानी का स्तर ऊपर बढ़ता था। लेकिन इसके अलावा सरकार ने एक योजना ऐसी निकाली कि अंतिम टेल तक पानी पहुंचाएंगे, लेकिन और उसके साथ साथ जितने पुराने ट्यूबवेल हैं जो खंडर हो चुके हैं, उनमें भी इन छोटी कनाल से उनमें ले जा करके पानी छोड़ा जाएगा ताकि रिचार्ज उसका पानी हो सके। तो मैं मानता हूँ ये प्रोजेक्ट अच्छा है, अच्छा प्रोजेक्ट है। इसका लिफ्टिंग जो लगभग इसके अंदर ऐसा बताते हैं 114 क्यूसिक के आसपास पानी चलता है, फ़ायदा होगा किसानों को।
किसानों को बड़ा फायदा।
114 क्यूसिक के आसपास चलता है और ये कंप्लीट हो जाएगा क्योंकि इसका लेवल है वो भी बढ़ा रहे हैं, और 114 क्यूसिक के बाद में ये पानी एक सौ बहत्तर क्यूसिक के आसपास इसमें चलेगा।
तो मैं मानता हूँ अच्छा प्रोजेक्ट है, सरकार अच्छा काम कर रही है, अच्छे काम की तारीफ होनी चाहिए। आमजन में इस बात की भी चेतना है कि पानी के मामले में दक्षिणी हरियाणा को अपना हक मिल रहा है, जो धीरे धीरे अपना जो पूर्ण रूप से हक है वो तो मैं कहता हूँ कि अपेक्षाएं लंबी कर सकते हैं, लेकिन हमारा हक धीरे धीरे हमें मिल रहा है, ऐसा हम मानते हैं।
तो किसानों को इससे बड़ा फ़ायदा हो गया।
देखो, मैं तो किसान परिवार से बिलोंग करता हूँ। मेरे दादाजी ने किस खेती की है, मेरे पिताजी फौज में थे और मैं भी आज खेती करता हूँ। और ख़ासकर विशेष रूप से ऑर्गेनिक खेती पे ध्यान, जैविक खेती के ऊपर ध्यान है, गाय के गौमूत्र से, गाय के गोबर से। आपको भी मैंने एक बार तरबूज खिलाए हैं और अब मैंने ऑर्गेनिक तरीके से ब्रोकली और अपना आलू और गाजर लगा रखी है, आपको उसका भी स्वाद चखाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
और मैं कहता हूँ कि इस इलाके के अंदर जो कार्य ये सरकार कर रही है वो निश्चित रूप से आने वाली पीढ़ियाँ भी याद करेंगी। और बात पानी की है तो पानी के विषय में आप प्रत्येक अंतिम टेल, जहाँ अंतिम टेल का अर्थ है कि लास्ट जहाँ नहर का एंड आता है वहाँ जा कर के देखें आपको पानी मिलेगा। नहीं, पहले कभी सपने में नहीं सोचा था, सफाई नहीं थी।
सफाई नहीं थी।
और वो कई बार डायलॉग भी कहते, बोले इनके अंदर तो गादड़े भी आया करते, बच्चे हो गए थे, कहीं बड़ी बड़ी जो अपने ये घोर टाइप में है ये है, कहीं कुछ है, मतलब जंगली जानवरों का अड्डा बन गया था। लेकिन आज इनमें पानी प्रॉपर रूप से चल रहा है।
विधानसभा चुनाव नज़दीक है।
देखिए, विधानसभा चुनाव नज़दीक है और भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं की पार्टी है और इसके अंदर जो हमारा शीर्ष नेतृत्व तय करता है उसके साथ प्रत्येक कार्यकर्ता अपने आप को उसी रूप में चला देता है। सरकार में चाहे कोई मंत्री हो, कोई विधायक हो, वो अपने आप को आप कभी भी देखोगे, माननीय प्रधानमंत्री जी लगा लें, श्री नरेंद्र मोदी जी, चाहे हमारे होम मिनिस्टर माननीय अमित शाह जी, और चाहे हमारे स्थानीय नेता जैन कोई भी हो, सब अपने आप को एक भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता मानता है। और कार्यकर्ता की जिम्मेवारी यह होती है, उसको जो जिम्मेवारी दी जाती है वो उसका ठीक तरह से निर्वाह करता है। मैं पिछले दिनों संगठन ने मुझे उचित समझा, मेरे ऊपर कुछ दायित्व तय किए। मुझे बिजनौर ज़िले में यूपी के अंदर जो पूरी दुनिया की, देश दुनिया की नज़रें लगी हुई थी यूपी के अंदर कि मुख्यमंत्री के नाते, योगी जी के काम के नाते अगर मुख्यमंत्री बनेंगे कि नहीं बनेंगे, अपेक्षा लोगों को उम्मीदें थी। लेकिन जो विरोधी लोग थे वो सोच रहे थे कि भाई वहाँ योगी जी का डंका नहीं चलेगा। मैं कहता हूँ कानून के ऊपर और वहाँ की व्यवस्थाओं के नाते और राशन वितरण में जो काम योगी जी के नेतृत्व में विकास कार्यों में हुआ वो शायद आज तक यूपी के अंदर नहीं हुआ और उसका आपने रिजल्ट देखा, रिकॉर्ड तोड़ हमें बहुमत मिला और दोबारा से उत्तर प्रदेश में माननीय योगी जी के नेतृत्व में सरकार बनी। और हम निश्चित रूप से मानते हैं 2024 के अंदर भी माननीय प्रधानमंत्री जी का नेतृत्व रहेगा और निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी पार्टी की सरकार बनेगी। ऐसा आपने गुजरात में भी देखा है और ऐसा हरियाणा में भी आप देखोगे, ये आने वाला समय बताएगा।
भाई ये तो आने वाला समय ही बताएगा, लेकिन पानी की बातें भाई साहब ने बताई हैं और यहाँ और भी व्यक्ति खड़े हैं, बातचीत कर लेते हैं। क्या खुशी है पानी की? बाबा नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार जी, मेरा नाम है कमांडो वीरेंद्र सिंह, गांव सुरजनवास।
गांव सुरजनवास से।
हाँ जी,
तो कितनी खुशी होती है किसान जब कुएं बंद हो जाते हैं और उसमें पानी आने लग जाता है?
वो तो बहुत खुशी होती है और जब से bjp सरकार आई है बहुत अच्छा काम कर रही है। पानी खेत खेत तक पहुंचाने की कोशिश की जा रही है और वो भाई पवन ने बताया कि यहाँ जितने भी गांव हैं इनमें आप बता रहे थे कि हज़ार फीट नहीं 1900 फीट नीचे तक पानी चला गया था। आज वहाँ पानी बहुत अच्छी तरह से, ऐसा हो रहा था कि पानी पीने का भी नहीं मिलेगा, लेकिन किसानों को पानी मिल रहा है। ये बहुत खुशी की बात है।
सफाई करवाना और यहाँ पे जैसे ये बनवाना,
सफाई बहुत ही बेहतरीन तरीके से सफाई चल रही है। और अभी ये जो नहर है, बड़ी नहर, इसका भी यहाँ काम ये भाई पवन ने बताया ये चल रहा है और इससे किसानों को काफ़ी फ़ायदा मिलेगा।
तो जैसा यहाँ के लोगों ने बताया है कि भाई यहाँ पे साफ़ करवाई गई है नहरें और बचाव के लिए ईंटें लगाई गई हैं, दीवार बनाई गई है और दूसरी तरफ यहाँ आपने देखा कि भाई इसमें जो सामान यूज होता है वो सारा यहाँ पे बनाया जाता है। क्या सोचते हैं किसानों के बारे में, इस तरह के बचाव कार्य के बारे में सरकार क्या कुछ कर रही है? आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और आपके कहीं आसपास के क्षेत्र में अगर ऐसी सिचुएशन बनी हुई है, कोई बचाव के लिए यहाँ कुछ बनाया नहीं हुआ, आप कमेंट बॉक्स में कर, कमेंट करें, वहाँ तक भी सरकार के व्यक्ति और ये यहाँ पर पवन जी बैठे हैं, ये ऐसा काम करवाते रहते हैं, तो ये ज़रूर उसको संज्ञान में लेके उस काम को करवाने की कोशिश करेंगे। लगातार खबरों के लिए आप देखते रहें India News 16। नमस्कार, धन्यवाद।